बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है। I am teacher from KIDDY CAMPUS Montessori School. This is my number book and now open it. Let's start the work. सबसे पहले हम ऊपर पढ़ेंगे count and encircle. Count and encircle. इस पेज पे हमने काउंट करना है एंड then encircle करना है। पिक्चर्स को काउंट करके नीचे वो नंबर देख के हम उस नंबर को इंसर्कल कर देंगे। Let's count the picture. One two three. One two three. How many pictures are there? Three. Where is the number three? Is this? Yes. Now circle it. Now next, let's count it. 1, 2. 1, 2. Where is the number of 2? Yes, very good. Now circle it. Now next, how many feeder are there? 1. How many feeder are there? 1. Where is the number 1? Yes, very good. Now circle it. <clears throat> Now next picture. Let's count it. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 pictures है ना। अब हमने नीचे नंबर देखना है। नंबर 3 किधर है? Where is the number 3? Is this? Yes. Now circle it. This is number 3. Now come to the next picture. Let's count it. 1, 2. 1, 2. Where is the number 2? Yes, very good. Now circle it. Now last picture is this. Let's count it. 1. 1. Where is 1? Yes, very good. Now circle it. Now come to the next page. सबसे पहले ऊपर पढ़ते हैं हमने क्या करना है। Greater and smaller. Greater and smaller. Greater कहते हैं बड़े को और स्मॉलर कहते हैं छोटे को। अब नीचे हम पढ़ते हैं टिक द स्मॉलर नंबर। हमने स्मॉलर नंबर को टिक करना है। जो नंबर छोटा है हमने उसको टिक करना है। अब हमारे पास यहाँ पे part A and part B है। हमने पहले देखना है पार्ट ए में हमारे पास कितनी चीज़ें हैं। Let's count it. 1। Part A में हमारे पास कितनी चीज़ें हैं? 1। एंड पार्ट बी में हमारे पास कितनी चीज़ें हैं? चलिए मेरे साथ काउंट करें। 1 2 3। पार्ट बी में हमारे पास कितनी चीज़ें हैं? 3 चीज़ें हैं। तो हमने स्मॉलर नंबर को टिक करना है ना। तो यहाँ पे हमारे पास 1 कम है या 3 कम है? 1 कम है हमारे पास। ठीक है, हमने 1 को टिक कर देना है। कम चीज़ को हम स्मॉलर कहते हैं। कम चीज़ को हम क्या कहते हैं? स्मॉलर कहते हैं। Now come to the next point.
पार्ट ए में हम काउंट करेंगे कितनी पिक्चर्स हैं। One two. And part B में हमारे पास कितनी पिक्चर हैं? वन। तो हमारे पास स्मॉलर नंबर कौन सा हुआ? One. Now tick. Let's next part A में हम काउंट करेंगे हमारे पास कितने एप्पल्स हैं। One two three. One two three. And part B, part B में हमारे पास कितने एप्पल्स हैं? One two. One two. तो देखें यहाँ पे हमारे पास नंबर थ्री ज़्यादा है या नम या नंबर नंबर टू छोटा है। तो हमने स्मॉलर नंबर को टिक करना था ना, तो हम टू को टिक कर देंगे। Now next part A में हम काउंट करेंगे हमारे पास कितने कप्स हैं। तो बच्चों हम काउंट करने से पहले हम ऊपर कैप्शन पढ़ेंगे कि हमने इस साइड पे करना क्या है। Cross the greater number, cross the greater number. पहले हमने टिक किया था स्मॉलर नंबर को, अब हम क्रॉस करेंगे ग्रेटर नंबर को। Let's count it. Part A pictures one two one two. Let's count the picture of part B one two three. अब हमने ज़्यादा चीज़ों को क्रॉस करना है। ग्रेटर कहते हैं ज़्यादा को, तो हमारे पास टू ज़्यादा है या थ्री ज़्यादा है? थ्री ज़्यादा है, तो हम थ्री को क्या कर देंगे? क्रॉस कर देंगे। Now come to the next block. Part A में हमारे पास जो पिक्चर्स हैं हम उनको काउंट करेंगे। Let's count it one two one two. And part B, part B में हमारे पास कितनी है? वन। पार्ट बी में हमारे पास कितनी है? वन। तो हमने हमारे पास वन ग्रेटर है या टू ग्रेटर है? टू ग्रेटर है हमारे पास, तो हमने टू को क्या करना है? Cross. Very good. Now come to the next block. Next block पे पार्ट ए में हमारे पास कितनी पिक्चर है हम काउंट करेंगे। One two three, one two three. And next part B में हमारे पास कितनी पिक्चर है? वन वन। तो हमारे पास यहाँ पे ग्रेटर नंबर कौन सा है? Three three. Now cross three. सब बच्चे इसको क्रॉस कर देंगे। Now come to the next page. Start करते हैं। अब हमने नेक्स्ट पेज पे हमने कौन सा काम करना है? ट्रेसिंग। ट्रेसिंग हमने इस पेज पे ट्रेसिंग करनी है। ट्रेसिंग आपको पता है ना, हम डॉट्स पे ट्रेसिंग करते हैं, तो आपने देखना है यहाँ पे हमें जहाँ जहाँ हमें डॉट्स नज़र आएंगे हम डॉट्स की ट्रेसिंग करेंगे। आपने ध्यान से पेज पे फोर डॉट्स की ट्रेसिंग देखनी है, कहाँ कहाँ पे डॉट्स हैं, और बड़े आराम आराम से आपने डॉट्स की ट्रेसिंग करनी है ताकि आपकी पेंसिल का टिप जो है वो डॉट से इधर उधर नहीं हो। Now come to the next page.
नेक्स्ट पेज पे हमने क्या करना है? काउंटिंग। काउंटिंग। आज जो हमने नंबर सीखना है वो है number four. Number four. Number four. Draw four buttons on the shirts. यहाँ पे आपको एक शर्ट नज़र आ रही है, उसके सामने आप देखें डॉट से बटन्स बने हुए हैं, फोर बटन्स बने हुए हैं। हमने नंबर फोर पढ़ा ना, तो फोर बटन्स भी हैं, तो हमने आपने पेंसिल से इसके ऊपर फोर बटन्स ड्रॉ करने हैं इस तरीके से डॉट्स के ऊपर, ठीक है। Now next count and trace. यहाँ पे हम पिक्चर्स को काउंट करेंगे एंड then सामने नंबर को हम ट्रेस करेंगे। Let's count the picture. One two three four. हमने नंबर फोर पढ़ा ना, यहाँ पे फोर पिक्चर्स हैं, तो हमने सामने नंबर फोर लिखा है। हमने इस नंबर फोर पे five to six time tracing करनी है। आपने इस वाले फोर पे भी five to six time tracing करनी है और इस वाले फोर पे भी five to six time tracing करनी है। इसी तरह नीचे नेक्स्ट पिक्चर जो है हमारे पास चेयर है, तो चेयर्स की लेग्स देखें, काउंट करें मेरे साथ कितनी है, वन टू थ्री फोर। आप अपने घर में भी चेयर्स देखिएगा, उसकी भी कितनी लेग्स होती हैं, फोर लेग्स होती हैं। तो हमने कौन सा नंबर पढ़ा, नंबर फोर। तो आप इस नंबर फोर पे ट्रेसिंग करेंगे फाइव टाइम, ठीक है। Now come to the next page. Next page पे फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे हमने कौन सा काम करना है। Trace, count and match. Trace, count and match. हमने इस पेज पे जो नंबर पढ़ा है नंबर फोर, हम उसकी ट्रेसिंग करेंगे five to six time. Five to six time tracing करने के बाद हमारे पास यहाँ पे पिक्चर्स हैं, हम उनको काउंट करेंगे। अगर पिक्चर फोर होंगी तो हम नंबर फोर को उन फोर पिक्चर के साथ मैच कर देंगे। Let's count it. सबसे पहले हमारे पास क्या है, pencils. Let's count it, one two three four. यहाँ पे कितनी पेंसिल्स हैं हमारे पास, फोर। और हमने नंबर भी कौन सा पढ़ा है, फोर। तो हम नंबर फोर को फोर पेंसिल्स के साथ मैच कर देंगे। गुड। इसी तरह नेक्स्ट पिक्चर में हमारे पास है fish. Let's count it, one two three. हमारे पास थ्री फिश हैं, जबकि हमने नंबर कौन सा पढ़ा है, फोर। तो हम फोर को, नंबर फोर को फिश के साथ नहीं मैच करेंगे, हम इसको छोड़ देंगे, leave it. Now next block में हमारे पास हैं टेबल्स। हमारे पास टेबल्स कितनी हैं, वन टू, टू टेबल्स है ना, नंबर कौन सा है, फोर। तो हम टू, नंबर फोर को टू टेबल्स के साथ मैच करेंगे, नहीं करेंगे, हम इसको छोड़ देंगे। नेक्स्ट ब्लॉक में हमारे पास है फ्रिज। फ्रिज कितने हैं, वन फ्रिज है, तो हम इसको नहीं मिलाएंगे ना, क्योंकि हमने नंबर फोर पढ़ा है, तो हम इसको भी छोड़ देंगे। Now come to the next page.
नेक्स्ट पेज पे हमने जो काम करना है, पहले हम पढ़ेंगे say trace and write. Say trace and write. आपने डॉट्स के ऊपर ट्रेसिंग करनी है। ये देखें यहाँ पे सारे नंबर फोर लिखे हुए ना डॉट्स वाले, आपने ऊपर से पहले जो बिग डॉट बने हुए हैं आपने उनको काउंट करना है। काउंट करने के बाद नीचे आपने उस नंबर फोर की ट्रेसिंग करनी है और साथ साथ पढ़ते जाना है आपने। फिर लास्ट लाइन पे जब देखेंगे तो उस पर आपको वन डॉट नज़र आएगा, आपने उस वन डॉट से स्टार्ट करना है। इस तरीके से आपने सेल्फ में फोर लिखना है, इन फोर ब्लॉक्स में आपने फोर लिखना है, ठीक है। अच्छे तरीके से काम को करना है, काम को ख़राब नहीं करना। अल्लाह हाफिज़ स्टूडेंट्स।